पीयम मोदी ने कहा यूपी अब बिमारू नहीं वाइब्रेंट विकास सम्रद्धि और शांतिस की पहचान बहुत जल्दी यूपी पांच अंत्रस्टे हवाई एड़ो वाला देश का एक लूता राज्य होगा सहरेंपूर विधायकों वे उद्मियो संग जिलादिकारी ने सुना लाइव लखनाव में आयजित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2030 सहरेंपूर से 33,000 करोड का निवेश उद्मियों ने कहा बढ़ेंगे रोजगार के उसर नहीं होगा पलाएं नमश्कार आप देख रहें सिटी वैमनियूस और मैं हूँ आपके साथ प्रिधी शगा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उत्रप्रदेश वेश्विक शिकर सम्मिलन 2030 को उत्खाठन किया इसके लिए उन्होंने ग्लोबल ट्रेंट शो और इन्वेस्ट यूपी दो की शुरुवात की है उत्रप्रदेश के इत्यास में ये पहला अवसर है जब एक साथ सभी 75 जनपदों में निवेश हो रहा है यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2030 प्रदेश को 1 ट्रिलियन डोलर की एकोनोमी बनाने के साथ इदेश को 5 ट्रिलियन डोलर की एकोनोमी बनाने के संकल्प को पून करेगा यूपी ग्लोबल इंवस्टर समिट के शुरुवाद से पहले यूपी ने 18,645 MOU पर हस्ताक्षर की राज्य को करीब 33,000,000 करोड के निवेश प्रस्ताओं मिले हैं जिससे 92,000,000 से अधिक स्थाई नोक्रियां और रोजगार सरजित हों उन्होंने कहा कि पूर्वी यूपी में 9,55,000 करोड और गुंदेल खंड में 4,28,000 करोड के निवेश प्रस्ताओं मिले हैं वहीं आपको बदा दे कि सहारन पूर से भी 33,000 करोड का निवेश मिला जिससे अलग-अलग छेत्रों में उध्धुग स्तापित होंगे कारेकरा में पहुँचे इन्वस्टर्स को पटका पहना कर प्रशस्ती पत्र देकर सम्मानित क्या गया देखे इस दोरान आएए ये चैप्टर जेर्मेंट प्रमोस सदाना निक्या का सुनिए सानकों से अभी बताया गया कि 30,000 करोर रुपे का इन्वेश हुआ है और अभी एक कोई उससे पहले 88-100 करोर का इन्वेश हो चुका था 21,000 करोर का कोई निवेश लियन साब ने बताया प्रॉसस में है और जल्दी वह हो जाएगा तो 30,000 करोर का टोडल निवेश है जिसमें इंडियन इंडस्ट्री अस्टोशीशन के मेंबर्स के द्वारा लगबग 22,000 करोर का इन्वेश का MOU साइन किया गया है सभी शित्रों में है इंडस्ट्री, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, फूड प्रोसेसिंग, भोटल, रिसॉर्ट, सभी शित्रों में निवेश होगा है मुझे उमेद है बहुत रोजगार यहां सर्जन होगा MSME जो बताया गया है लगबग 3700 से प्लस MOU साइन हो है और अगर आप माने तो मुझे यह मानना है कि इससे 10 से 15,000 लोगों को एजली रोजगार में गया सहारानपूर में आजएत यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मिट कारिक्रम में भाजपा विधायक भी पहुंचे इस दोरान भाजपा विधायकों ने क्या कहा देखे सहारानपूर में उद्योग को क्यों बहुत उस्ता है पूरा उत्तर प्रदेश के वेवसाही नहीं उद्योग पती उत्तर प्रदेश में अपना वेवसाही परत्सक्रम को रहे हैं और आगे आ जब अब 354 मू आना अजप निस्टेटर राने एक उद्योग को रोजगार देता है तो 354 उद्योग लगने के बाद एक बड़े रहेगा उतना ज्यादा रोजगार मिलेगा आज यहां के से कुभी एक बड़ा रोजगार के रोपने लोग उसका रहे हैं मश्रूम का हमारे बड़ा उद्योग है स्टील फर्निचर का बड़ा उद्योग है फल फूर रहा है बायो हाइड्रो बायो वेस्ट का कारोबार साहनपूर जन्वत को 30,000 कोड का इन्वेश्ट हुआ है बड़ी बात है और यह यह तभी संबभ हो पाया कि उत्रप्रदेश के अंगर बाबा योगी जो है बिल्कुल ऐसा राज भी आए कि आज परमास बिल्कुल भी फन नहीं पा सकता है बेरोजगारी दूर करने के लिए 30,000 कोड के इन्वेश्ट हुआ है तो 30,000,000,000 कोड का फुरी यूपी में इन्वेश्ट हुआ है जैसा कि हम जानते हैं कि Global Investors Summit लखनों में आयुजित किया गया है जिसमें माने मुख्य मंत्री जी ने बताया कि दुनिया भर से करीब 32,000,000 करोड का इन्वेश्टमेंट उत्रप्रदेश में आया है इसी करम में सहारनपूर में हमारा जो लक्षे था 500 करोड का उसके अगेंस्ट हमेरे 314 इंटेंट्स प्राप्त हुए है जो लगबग 30,000 करोड की वैल्यू के हैं अगर यह हम सब इंप्लिमेंट हो जाते हैं तो सहारनपूर की दिशा और दिशा दोनों ही बदल जाएंगी क्योंकि इन से करीब एक लाग से अधिक का रोजगार सर्जन होगा जैसे हम जानते हैं कि नौकरियों के लिए यह फूट प्रोसेसिंग के लिए है, वोट कार्विंग में है, टेक्स्टाइल में है, रियल एस्टेट में है, मेडिकल टॉरिस्में है तो विबन सेक्टर्स को मिला कर यह सब इन्वेस्टमेंट हमें प्राप्त हुए हैं, इनके लिए गवर्मेंट ने भी 27 सेक्टर्स में पॉलिसी डेक्लेर की हैं और जल्दी ही इन पर इंप्रिमेंटनेशन हम शुरू कर देंगे इसी दिशा के लिए यह सब प्रयास किया गया है, क्योंकि जब इन्वेस्टमेंट आएगा तो एकोनोमी बढ़ेगी, रोजगार के अफसर बढ़ेंगे अब दोलर का लग शेयफ पूरा करने में अपना इसा ही हो किया, इस दोरा निविशकों ने क्या कहाँ सुनिए अपनी वारी इंविश्टी है क्या रभल के नामते हैं कोस्मेटिक्स बोड़ो के पोस्ट मिलाते हैं हमने दस रोड का निविश किया है है, अफसर के व्याद के अफसर को नई फस्टी लगा रहे है तो भुट पर लोजगारी के है है हमारे प्लखनी चेत में आसपास के कहीं सो लड़के परिवारों के काम करते हैं जिससे वहां के कहीं गामों में ब्रज़िदारी के समस्चा बहुत अक्तर बूर हो गया है बहुत जोड़ा हुशा है और हमें ऐसा लग रहा है कि आने वाले दो सो तीन काल में खायम को जिता ह हमें बहुत बहुत बैशच आर देंगे जो नाइफ बैशलर्स आते हैं उनको अपने जो करीयर बनाने के लिए उनको घुर्ट मेंजमेंट का कोर्स करना होता है हमको ऑच्छा घंगे बच्चो के उनको एक नई चीज नई स्किल डवलेमेंट हो बच्के उनको अच्छी प्रेजेंट चाहिए अच्छा देंगे ऐसा नहीं है। होटल इनर्शी बगभ पड़ा स्केल है। उटका 5 स्टार, 7 स्टार 5 होटल तो ऐसा भूछ नहीं है। हम चाहिए हम जादा से ज्यादा लोगों को रोजगार दें। हम परियात ही है रहेगा कि जादा से जड़ लोगों कोच्छार करें। हम बहुत कुछ स्यारी करें। हम बच्चे ढूंड रहे हैं। नहीं तरफे से नहीं चूज़ों को बाटें। हम अच्छे अच्छे शेफ लाना चाहते हैं। हम अच्छा खिलाएं। हम साथ की साथ यह भी सोचते हैं। हम मोटल करें अपने एक नई टेक्निलोजी राएं। जिसे की हम फिर्टे पिंटर लगाएं। हम बहुत कुछ सोचते हैं। लगि अभी धीर धीर तरफेसा होगा तो तो किस तरह आप इंडस्ट्री आंगे सुध्धोग में कीशिए। मैं एक फार्मस्टिकल इंडस्ट्री लगा रहा हूँ आयरुदिक प्लांट। जिसमें आईरुदिक मेडिसम्स बनेंगी। क्योंकि मेन हमारे इंडिया का बेस भी आयरुवेद है। और एक फार्मनेंट सॉलूशन है काफी प्रॉब्लम्स का जो शायद इलोपेथिक में भी नहीं मिल सकता। तो इसलिए मुझी की तरफ एक प्लांट लगा रहे हैं जो लोगों को डायबेटीज, एक प्रॉब्लम्स का इलाज मिलने में हेल्फ करेगा। कई सेक्टर्स में चात्राइं चात्रों से जाधा अच्छा गाम करती हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ चात्रों को रोजगार मिलेगा बराबर चात्र और चात्रों दोनों को रोजगार मिलेगा उनकी काबिलियत के बलता। अब आपने वीडियो में देखा तमाम नेताओं ने अपनी अपनी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को लेकर राय रखी हैं। वहीं उद्मियों ने भी अपनी राय दी हैं। उद्मियों का कहना है कि सहारेनपुर में 33,000 करोड का निवेश हुए। जिससे अलग-अलग छेत्रों में फैक्टरिया स्थापित होंगी उद्धोग स्थापित होंगी जिससे रोजगार के अवसर भी मिलेंगे बेरोजगारों को। अब देखना होगा कि कितने बेरोजगारों की ये बेरोजगारी खतम होगी और कितने लोगों को रोजगार मिलेगा क्या ये फुर से सहारनपुर से जो लोग पलायन करते हैं क्या वो पलायन रुप जाएगा अभी के लिए बस इतना ही एक बार फरसे मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हूँ तो प्लीज जाद सा जादा लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताईएगा